जैश्री किष्णा खैनल महादेव कातिक महत्तम का आठवा आध्याय भगवान श्रीहरी विश्णु की विशेश फिरपा प्राप्ते करने के लिए इस कातिक महामे दीपतान अवश्य करें आठवे अध्याय में राजन कहते हैं अब मैं कातिक व्रत के अनुष्ठान में लगेवे पुरुष के लिए उत्तम उध्यापन विधी का संशेप से व्रणन करता हूं तुम एकारगे चित होकर सुनो वर्ती मनुष्य कार्ती शुक्ल पक्षे की चतुदर्शी को ब्रत की पूर्ती तदा भागवान विश्णु की प्रसनेता के लिए उध्यापन करें तुलसी जी के उपर एक सुन्दर मंडप बनाए जिसमें चार दरवाजे बने हों उस मंडप में सुन्दर बंदनवार लगाकर उसे पुष्प मैं चवर से सुशोबीत करें चारो दरवाजों पर प्रितक प्रितक मिट्टी के चार द्वारपल, पुन्य, शील, सुशील, जया और विजे की सापना करके उन सब का पूजन करें तुलसी के मूल भाग में वेदी पर सर्वत्तो भद्र मंडल बनाए जो चार रंगों से रंजित होकर सुन्दर शोबा संपन और अत्यन्त मनों पर प्रतीत होता हो सर्वत्तो भद्र के उपर पंचरतन यूत पलश की सापना करें उसके उपर नारिल का महान फल रख दें इस प्रकार कलश स्थापित करके उसके उपर समुन्दर कन्या लक्ष्मी जी के साथ शंक, चक्र और गदाधारन करने वाले पितामबर धारी देवेश्वा श्रीहरी विष्णु जी की पूजा करें सर्वत्तो भद्र के मंडल में इंद्र आधी लोग पालो का भी पूजन करना चाहिए भगवान द्वादशी को शेन से उठें त्रदशी की देवताओं ने उनका दर्शन किया और चतुदिशी को सब ने उनकी पूजा की इस समय भी उसी ति आधि मा का शोडश चार द्वार नाना प्रकार के भख्षे भुझे प्रढ़ात्रस्तुत करते भी पूजन करना चाहिए रात्री में गीत और वाधे आधी मांगलिक उससवों के साथ भगवान की समीब ज害रन करना चाहिए जो भगवान विश्णु के समीब जहर्ण काल में भक्ति पूर्वक गान करते हैं वे सो जन्मों की पापराशी से मुक्तो जाते हैं राते जागरें के पशाद पुन्यमा को प्राता काल अपनी शक्ति के अनुसार 30 ब्रहामनों को या एक सब्तक नीक ब्रहामन को भुजिन के लिए निमेंटिट करें उस जिन क्या हुआ दान, होम और जब अक्षेफल देने वाला माना गया है अतहा प्रति पुष, खीर, आदी के द्वारा ब्रहामनों को भरिभाती बोजन करें अतो देवा, आदी दो मंत्रों से देव, देव, भगवान, विष्णू तथा अन्य देवताओं की प्रसनेता के लिए प्रिथक प्रिथक तिल और खीर की आहोती छूड़ें फिर या था शक्ति दक्षिना दें और उन्हें प्रणाम करें इसके बाद भगवान विष्णू, देव, गण, तथा तुलसी, कपुना पूजन करें प्रति दिन भगवान के पूजन से मेरे संपून, मनुरसपल को तथा इस देहे का अंत होने पर मैं अत्यन दुल्लभ वेकुंड दाम को प्राप्त करूँ ऐसी प्राथना करें इस प्रकार शमायाचना करके ब्रह्मनों को प्रसंद करने के पश्चात उन्हें विदा करें और गौज सहीत भगवान शिगहरी विष्णू की सोवन्न मैं प्रतिमा अक्चारी को दान कर दी तर पर शाथ भग्तपुरुष सोहरीदो और गुरुजनों के साथ स्वयमी भुजन करें कार्टिक हो या माग उसके लिए ऐसी ही विधी बताई गई है जो मनुश्य इस प्रकार कार्टिक की उत्तम व्रत का पालन करता है वे निश्पाप एवं मुक्त होकर भगवान शिरी विष्णू की समीपता प्राप्त करता है संपून व्रतों तीर्तों और दानों से जो फल मिलता है वही इस कार्टिक व्रत का विधे पूर्वक पालन करने से करोड़ गुनाव होकर मिलता है भगवान शिरीहरी विष्णू की सदा ही जये हो और आपके जीवन में हमेशा